जय हिंद दोस्तों, tally erp 9 के क्लास नंबर 24 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस क्लास में हम सीखेंगे tally erp 9 में जीएसटी बिलिंग कैसे करेंगे। दोस्तों वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए एंड तक आप ज़रूर देखें। सबसे पहले आपको tally ओपन करना है। ओपन करने के बाद किसी भी एक नाम से आपको कंपनी बना लेना है, जैसे हम कंपनी का नाम एबीसी डाल रहे हैं। Mailing name, address, country, state अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि जीएसटी में कंट्री स्टेट की काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है। और उसके बाद आप इंटर करके एक्सेप्ट कर सकते हैं। अगर आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालना हो तो डाल सकते हैं, नहीं तो इंटर करके इसे फाइनल एक्सेप्ट कर लें। अब दोस्तों tally erp 9 में जब भी आप एक्सेप्ट करेंगे तो नॉर्मली तरीके से एक्सेप्ट हो जाएगा। यहाँ पे कोई भी फीचर्स की, आ, फंक्शंस नहीं आती है, ताकि हमें एफ एलेवन से जाकर के फीचर्स को यस करने होते हैं। तो यहाँ पे आपकी एबीसी नाम से कंपनी बन चुकी है। अब मुझे जीएसटी पे काम करना है, इसलिए जीएसटी वाले फीचर्स को इस tally में मुझे यस करना होगा। तो उस फीचर्स को हम यस कैसे करेंगे, इसके लिए आपको कंपनी इन्फो में जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा शॉर्टकट की अल्ट एफ थ्री। क्लिक करने के बाद कीबोर्ड से एफ एलेवन को प्रेस करेंगे। तो एफ एलेवन जैसे प्रेस करेंगे मुझे कंपनी फीचर्स यहाँ पे दिखेगा, जिसमें आपको तीन चार ऑप्शन दिखेंगे। यहाँ से टैक्सेशन ऑप्शन पे स्टैटिक टैक्सेशन पे क्लिक करना है, आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद ऊपर ही एक ऑप्शन दिख जाएगा enable goods and service tax, जिसे यस कर लेना है। फिर सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स को भी यस करना है। यस करने के बाद जीएसटी डिटेल्स आपसे मांगे जाएंगे यहाँ पे, जिसमें स्टेट अपना राज्य डाल लेना है, जीएसटी टाइप रेगुलर डालना है और जीएसटी नंबर जो आपका होगा वो यहाँ पे पुट कर लेना है। नहीं है तो नॉर्मली ऐसे ही कुछ पुट कर लेंगे। उसके बाद हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अब मेरे इस tally में जीएसटी ऑप्शन यस हो चुके हैं। आइए अब हम इसकी बिलिंग करते हैं, कैसे करेंगे। एस्केप से बैक जाएंगे गेटवे ऑफ tally तक। बिलिंग करने के लिए accounting वाउचर में जाएंगे, इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद ये बिल्कुल शॉर्ट तरीके से दोस्तों मैं बता रहा हूँ, जिसमें हम अलग-अलग आपको सब चीज़ बना करके नहीं बताएंगे, डायरेक्टली वाउचर में जाके ऑल्ट सी से सारे काम करेंगे। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, इसे आप गौर से ज़रूर देखिएगा। आपको परचेज करना है तो आप एफ नाइन पे क्लिक करेंगे यहाँ से। उसके बाद ये आपको डायलॉग बॉक्स दिखाई देगा। अगर इस तरह का बॉक्स दिखाई नहीं दे रहा है तो आप यहाँ से एक ऑप्शंस दिखाई देगा accounting इनवॉइस का, इस पर क्लिक करते हैं। अगर इस तरह का वाउचर आपको दिखाई दे रहा है तो फिर आप यहाँ पे आइटम इनवॉइस पे क्लिक करके ये वाउचर का जो है कि आप डैशबोर्ड ला सकते हैं। सप्लायर्स इनवॉइस नंबर आप डाल लेंगे, डेट डाल लेंगे, पार्टी नेम हम कैसी डाल लेते हैं। अगर हम पार्टी नेम यहाँ पे आ, कुछ किसी व्यक्ति का नाम डालना चाहते हैं जिस पार्टी से हम खरीद रहे हैं, तो आप ऑल्ट और सी करेंगे और यहीं पे डाल देंगे उसका नाम, जैसे ए एस पीवीटी से आप खरीद रहे हैं तो वो नाम डाल दिए ए एस पीवीटी। अब लेजर हम इसका डालेंगे संडी क्रेडिटर में क्योंकि इससे हम परचेस कर रहे हैं। बिल बाय बिल को यस रखते हुए इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। इंटर करेंगे और एक्सेप्ट कर लेंगे। अब यहाँ से परचेज का लेजर पूछा जाता है तो ऑल्ट सी करेंगे और एक लेजर बनाएंगे परचेज का। ऑल्ट सी करके ही सारे काम करेंगे हम। परचेज का लेजर अंडर ग्रुप हम परचेज अकाउंट से डाल लेंगे तो यहाँ पे परचेज अकाउंट दिखाई देगा, सेलेक्ट करेंगे। इन्वेंट्री वैल्यू इफेक्टेड यस रहेगा। टाइप ऑफ लेजर में कुछ नहीं डालना है, इंटर करना है। डायरेक्टली नॉट अप्लीकेबल ऑटोमेटिक आपका ले लेगा। जीएसटी को अप्लीकेबल रखना है। डिटेल्स को आपको यस नहीं करना है। टाइप ऑफ सप्लाई में यहाँ से गुड्स को सेलेक्ट कर लेना है क्योंकि हम गुड्स सप्लाई कर रहे हैं और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। उसके बाद नेम ऑफ आइटम पूछा जाएगा कि कौन सा सामान आपको यहाँ पे परचेज करना है। तो जो सामान आपको परचेज करना है ऑल्ट और सी बटन प्रेस करें और उसका आप यहाँ पे नेम ऑफ आइटम बनाएं। फॉर एग्जाम्पल माउस, हम एक माउस परचेज करेंगे। अंडर हम इसे प्राइमरी में ही डालेंगे। यूनिट हमें बनाना पड़ेगा क्योंकि माउस कैसे बिकेगा, किस क्वांटिटी में हम इसे बेचेंगे, पीस में, दर्जन में, लीटर में, मतलब जो भी हो, जो भी सामान आपका है उसके हिसाब से। तो ऑल्ट सी करेंगे यहीं पे और बनाएंगे हम पीसीएस। सिंबल में पीसीएस डालेंगे, फॉर्मल नेम में P I E C E S डालेंगे, इंटर करेंगे। यूनिकोड में भी हम पीसीएस को ही सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से पीसीएस इंटर करेंगे। Number of decimal place zero रहेगा क्योंकि पीस में बिकने वाला सामान कभी भी नंबर ऑफ डेसिमल पैलेस में नहीं होता है, क्योंकि डेढ़ पीस तो हो नहीं सकता है, एक पीस होगा या दो पीस होगा या तीन पीस होगा। लेकिन दोस्तों यहीं पे जब आप केजी में काम करेंगे तो एक केजी हो सकता है, एक केजी तीन सौ ग्राम हो सकता है, एक केजी छः सौ ग्राम हो सकता है। तो जब भी डेसिमल पैलेस में काम होता है जहाँ पे, वहाँ पे आप तीन लीटर डालिएगा। लेकिन जब पीसेज में काम कीजिएगा, दर्जन में काम कीजिएगा, वहाँ पे डेसिमल की, हाँ आपको दर्जन में भी कभी-कभी काम करने की ज़रूरत पड़ जाती है, जो एक दर्जन तीन पीस हो सकता है, तो वहाँ पे भी आपको डेसिमल की ज़रूरत पड़ सकती है। तो इसके हिसाब से आप समझ लीजिएगा और इसे एक्सेप्ट कर लीजिएगा। अल्टरनेट यूनिट नॉट अप्लीकेबल डालना है क्योंकि मैंने यहाँ पे अल्टरनेट यूनिट को यस कर रखा है। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बोला कि अल्टरनेट यूनिट में क्या होता है कि जैसे हम कोई सामान अगर बेच रहे हैं तो पाँच बैग हुआ, ठीक है, तो उस पाँच बैग में कितने क्वांटिटीज़ हैं, वो पीस में है, दर्जन में है, लीटर में है, तो उसके लिए अल्टरनेट यूनिट करते हैं। दोस्तों हम इसका वीडियो हम एक स्पेशल बनाए हुए हैं, आप मेरे इसी tally इसी चैनल पे सर्च कीजिएगा, आपको मिल जाएगा अल्टरनेट यूनिट के नाम से। तो यहाँ पे हम अल्टरनेट यूनिट में नॉट अप्लीकेबल डालेंगे और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। अब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से इंफॉर्मेशन स्टैटरी का पूछा जाएगा जिसमें जीएसटी अप्लीकेबल रखेंगे। डिटेल्स को हम यहाँ पे यस करेंगे। कभी भी जब आप नेम ऑफ प्रोडक्ट बनाइएगा वहीं पे आप डिटेल्स को यस कीजिएगा। तो डिटेल्स को हम यहाँ पे यस करेंगे, इंटर करेंगे तो कुछ आपसे ऑप्शन पूछे जाएंगे। दोस्तों अगर इतने सारे ऑप्शन नहीं पूछे जाते हैं आपसे तो यहीं पे कीबोर्ड का एफ ट्वेल्व प्रेस कीजिएगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, इन सारे ऑप्शन को आप यस कर दीजिएगा। इसमें से कोई भी ऑप्शन नो नहीं रखिएगा। जब आप जीएसटी पे काम कर रहे हो तो सारे को यस कर दीजिएगा, तो आपको इतने सारे ऑप्शन अवेलेबल पूछे जाएंगे, ठीक है, जिसमें डिस्क्रिप्शन में गुड्स लिखेंगे हम, एच एस एन कोड होता है आप डाल लीजिएगा हर एक प्रोडक्ट का। इंटर करने के बाद कैलकुलेशन टाइप ऑन वैल्यू डाल लेते हैं। टैक्सेबिलिटी हम यहाँ से टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर करेंगे। उसके बाद रिवर्स चार्ज अप्लीकेबल नो रहेगा और यहाँ पे एलिजिबिलिटी फॉर इनपुट क्रेडिट भी नो रहेगा। इंटरग्रेटेड टैक्स, इंटरग्रेटेड का मतलब होता है राउंड ऑफ, मतलब ऑल ओवर टैक्स। कितना परसेंट अगर आप चार्ज कर रहे हैं तो माउस पे अगर अठारह परसेंट चार्ज हो रहा है तो हम अठारह परसेंट डालेंगे, जिसमें सेंट्रल नौ परसेंट और स्टेट नौ परसेंट, ऑटोमेटिक डिवाइड हो जाता है। केस का मतलब होता है ठहराव चार्ज, जीरो परसेंट रखते हुए इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं डालना है, माउस के बारे में पूछा जा रहा है कि माउस के बारे में कुछ डिस्क्रिप्शन डालना है तो नहीं डालना है मुझे, इंटर कर लेंगे। अब आपसे क्वांटिटी पूछे जाएंगे तो क्वांटिटी हम पंद्रह सौ डाल लेते हैं, एक का प्राइस नब्बे रुपया डाल लेते हैं, मतलब नब्बे के रेट से, तो टोटल अमाउंट यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाता है। हम एक बार और इंटर करेंगे तो फिर से कर्सर आपका यहाँ पे जंप करेगा। अगर आपके पास कोई और भी प्रोडक्ट है जिसको आप सेलिंग कर, परचेजिंग कर रहे हैं तो ऑल्ट सी करें और यहाँ पे एक और बना लें। जैसे मान लिया जाए यूपीएस, अंडर हम इसे भी प्राइमरी में डालेंगे। यूनिट अब बनाने की ज़रूरत नहीं होगी क्योंकि यह पीस बना हुआ है ऑलरेडी, तो हम इसे पीस डाल लेते हैं। Alternate not applicable, standard rate no रहेगा, जीएसटी अप्लीकेबल और डिटेल्स को यस रखेंगे और सेम वही प्रोसेस दोहराएंगे जो प्रोसेस मैंने किया था थोड़ी देर पहले। ऑन वैल्यू टैक्सेबिलिटी टैक्सेबल अट्ठारह परसेंट, नौ नौ परसेंट, जीरो परसेंट। दोस्तों ये टैक्स का टाइप बदल भी सकता है, हो सके कोई ऐसा आइटम है आपके पास प्रोडक्ट जिसमें बारह परसेंट भी टैक्स लग रहे हैं तो आप बारह परसेंट भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को रखते हुए हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। इसका हम प्राइस ले लेते हैं बारह सौ पीस, एक का रेट अगर हम ले लेते हैं पंद्रह सौ बीस रुपया, इंटर करते हैं तो ये ऑटोमेटिक आ जाता है। अगर आपके पास थर्ड आइटम है तो ऑल्ट सी करके और बनाइए, अगर नहीं है आइटम तो एक बार इंटर कीजिए, फिर ऑल्ट और सी कीजिए और यहाँ पे एक लेजर बनाइए सी जी एस टी के नाम से, C G S T. C G S T at the rate of हम लगा देते हैं यहाँ पे ताकि पता चले कि कितना परसेंट टैक्स यहाँ पे काटा जा रहा है। तो C G S T at the rate of nine percent enter करेंगे तो ये चला जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेस में। इसको डालेंगे हम list of groups duties and taxes. यहाँ से हम जीएसटी को सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर करेंगे। अब यहाँ पे टैक्स का टाइप होगा तो टैक्स टाइप में हम यहाँ पे डालेंगे सेंट्रल, सी मतलब होता है सेंट्रल टैक्स। परसेंटेज कैलकुलेशन यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कितना परसेंट काउंट करना है, तो नाइन परसेंट। उसके बाद हम यहाँ पे राउंडिंग मेथड में आते हैं तो नॉर्मल राउंडिंग को सेलेक्ट करेंगे और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे।
अब यहाँ पे देखेंगे आप तो 9% ऑटोमेटिक टैक्स यहाँ पे डिडक्ट हो जाएंगे और आपके मेन अमाउंट में ऐड हो जाएंगे। फिर ऑल्ट सी करेंगे, कर्सर जब आपका यहाँ पे होगा तो, और अब बनाएंगे हम एस जी एस टी। एस मतलब स्टेट होता है, एट द रेट ऑफ हम डालेंगे 9% ताकि मुझे पता चले कि कितने परसेंट हम टैक्स यहाँ पे कट कर रहे हैं। Under duties and taxes G S T, S है तो state tax percentage of calculation हो जाएगा 9। राउंडिंग मेथड को हम नॉट अप्लीकेबल डालते, यहाँ पे नॉर्मल राउंडिंग डालते हुए हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट करेंगे। तो यहाँ पे टैक्स कट चुके हैं, टोटल अमाउंट जोड़ करके यहाँ पे तेईस लाख ग्यारह हज़ार छः सौ बीस रुपया, फिर इंटर करके हम इसे आसानी से एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये होती है परचेजिंग आपकी वाउचर्स टू वाउचर्स, मतलब वाउचर के अंदर ही आप सारे काम कर लिए। इसी तरह सेल्स कर सकते हैं, बिल्कुल आसान होगा। आप सेल्स पे क्लिक करें, रेफरेंस नंबर अपना डाल लें, पार्टी का नाम अगर किसी पार्टी से सेल्स कर रहे हैं तो ऑल्ट सी करके उसका नाम बना लें, जैसे राहुल। अंडर चला जाएगा सन्ड्री डेटर्स में। इंटर करने के बाद बिल बाय बिल को यस रखते हुए हम इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे, इंटर कर लेंगे। अब सेल्स का लेजर पूछा जाएगा, ऑल्ट सी करेंगे और एक लेजर बनाएंगे हम सेल्स के नाम से, अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में। इंटर करने के बाद inventory value are affected yes रहेगा, type of ledger not applicable means enter करेंगे तो वो ऑटोमेटिक आ जाता है। उसके बाद GST applicable, details no, details हमेशा सेल्स और परचेज में नो, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स रखते हुए इसे एक्सेप्ट कर लेना है। अब आपको कुछ नहीं करना है, कीबोर्ड यहाँ पे आप कीबोर्ड का स्पेस बटन अगर आप प्रेस करेंगे तो जितने भी प्रोडक्ट है आपके पास वो सारे लिस्ट यहाँ पे शो करते हैं। जैसे माउस शो कर रहे हैं 1500 पीस, तो माउस को सेलेक्ट कर लेते हैं, इंटर करते हैं, कितना बेचना है तो 20 पीस, रेट कितना लगाइएगा तो 560 रुपया, इंटर कर लिए। दूसरा प्रोडक्ट है आपके पास यूपीएस, कितना बेचना है तो 10 पीस, रेट कितना लगेगा तो 2360 रुपया, इंटर। तो हम इसको इंटर कर लिए। अब अगला प्रोडक्ट मेरे पास नहीं है तो हम एक बार इंटर करेंगे, अब फिर स्पेस प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आएगा आपका सी जी एस टी नौ परसेंट, इंटर करेंगे ऑटोमेटिक यहाँ पे कट जाएगा। उसके बाद एस जी एस टी नौ परसेंट को हम सेलेक्ट करेंगे, लिखेंगे और इंटर करेंगे। तो ये 34,800 आपका बिल हुआ, जिसमें इकतीस बत्तीस, इकतीस बत्तीस आपका टैक्स कट गया, टोटल मिला के इकतालीस हज़ार चौंसठ रुपया हो गया। इसे इंटर करके आप फाइनली एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये हो जाती है आपकी सेलिंग की प्राइस। तो इस तरह से आप परचेज और सेल्स कर सकते हैं। अगर इस ट्रांजेक्शन को आप देखना चाहेंगे कि ये ट्रांजेक्शन जो मैंने की वो कहाँ गया, या फिर कोई एडिटिंग करना हो, अगर कस्टमर को ऐसा लग रहा हो कि मेरा बिल ज़्यादा बन गया है, कुछ प्रोडक्ट कम कर दीजिए, उतने पैसे मेरे पास नहीं है, तो आप इसके बटन से बैक जाइए। बैक जाने के बाद आपको जाना है यहाँ से डिस्प्ले ऑप्शन में इंटर करना है। अब जाना है डेबुक में इंटर करना है। डेबुक में जाने के बाद सेल्स बिल में चेंजिंग करना है कि परचेजिंग बिल में चेंजिंग करना है, जहाँ पे भी करना हो उसको सेलेक्ट करके इंटर करें। देन आप आसानी से इंटर करके इसे चेंज करें, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको।
बिल्कुल नहीं होगा। आप इसमें हर एक चीज़ में आप चेंज कर सकते हैं, चाहे वो रेट हो चाहे वो क्वांटिटी हो, कुछ भी हो, आप यहाँ से चेंज करके जो भी आपने गलती कर रखा है या फिर ज़्यादा उसे आप एक्सेप्ट कर लें। तो इस तरह से दोस्तों आप ट्रांजेक्शन्स को देख सकते हैं। अगर इस बिलिंग को बिल में प्रिंट करना चाहते हैं तो इंटर करें, डे बुक में ही जाएं, उसी ट्रांजेक्शन्स को सेलेक्ट करें, ऑल्ट के साथ आप पी बटन प्रेस करें, ये प्रिंट का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप आसानी से प्रिंट आउट निकाल लें। तो दोस्तों आज के इस क्लास में आप आसानी से सीख चुके होंगे कि आप वाउचर के अंदर रहते हुए ही कैसे जीएसटी बिलिंग कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसी तरह फ्री कंप्यूटर सीखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।